नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरी चैनल कॉमिक्स लाइफ में शुरू करते हैं सुरिंद्र मोहन पाठर जी द्वाला लिखा गया विमल सीरीज का एक और मज़ेदार उपन्यास दौलत और खून पार्ट फाइफ बंगले का मुखे द्वार खुला था वे सकपकाई दोनों की निगाहे मिली जैशंकर आया होगा विमल थीरे से बोला विरप्पा ने उत्तर ना दिया केवल वही जानता था कि जैशंकर वहां आया नहीं हो सकता था उसने जिजकते हुए दरवाजा खोला और पीतर कदम रखा उसने दिवा टटोल कर बिजली का स्विच तलाश किया और उसे ओन किया भीतर उजाला फैल गया उजाला फैलते ही लगभग एक साथ दोनों की निगाहें फर्ष पर पड़े एक मानव शरीर पर पड़ी दोनों हडबडा कर एक कदम पीछे हड़ गए फिर विरप्पा हिम् और मानव शरीर के समी पहुँचा अरे उसके मूँसी सिसकारी निकली यह तो कुपुसवामी है अबराहम के कंदे में गोली रगी थी बड़ी मेहनत से बह उठकर खड़ा हुआ सदाशिव राव उसके सामने मरा पड़ा था और उसके बागी साथी वहां से भाग चुके थे किसी ने पीछे यह देखने की तकलीप नहीं की थी कि सदाशिव राव की तरहें अबराहम भी मर नहीं गया था उसने एक व्याकुल निगाह चारो तरफ दढ़ाई कंपाउंड में एक तरफ एक बाइसिकल खड़ी थी वह उसके करीब पहुँचा यह देखकर उसे तनिक र रहा था अबराहम साइकल पर सबार हुआ उसका कंधा उसे बेहत तकलीप दे रहा था और उसे यू लग रहा था जैसे वह उसके जिस्म के साथ नहों पीड़ा और कमजोरी के आधिक्ये से उसकी आँखें धुनलाई जा रही थी लेकिन वह चानता था कि अगर उसने अपनी नीचा किये पूरी शक्ती से वह साइकल के पैडल मारने लगा साइकल एन गेट पर पहुँच गई तो भीतर टेलिफोन से उलचे दामोदरन की उसकी तरफ तबज्जो गई वह जोर से चिल लाया और बाहर को भागा लेकिन तब तक अबराहम गेट पार कर चुका था और सा पैडल को छोड़ कर वह टैक्सी की पिछली सीट पर धेर हो गया सुर्य नरायन रोड वह हाफता हुआ टैक्सी ट्राइवर से बोला अपराहम पुलिस के गुरफ में आने से पाल बाल बचा उसके स्टेडियम से कूश करने के दो या तीन मिनट बाद ही पुलिस का एक बहु अबिनिस्ट्रेशन ब्लॉक वाले दर्वाजे पर प्रेस रिपोर्टर इखट्टे होने रखे और आदे घंटे में उस बे मिसाल लकैती का समाचार जंगल की आग की तरह सारे मदराज शहर में फैल कया पुलिस सुप्रेटेंडेंट वी राजा गोपाल के नित्रत्व में स्टेडियम का चीफ एड्मिनिस्ट्रेटर श्रीपत और सदाशिव राव पहले ही पर लोग सिधार चुके थे कारबाइन धारी गार्ड जिसे की कई गोलियां लगी थी फोरन हस्पताल रवाना किया गया लेकिन उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया दोसरा गार्ड दाम मुक्त किया गया बालया का सिर बुरी तरह से फटा था जिसकी वज़े से उसे भी हॉस्पिटल केस करार दिया गया और ततकाल हस्पताल फेश दिया गया बाहर गलियारे में तैनाद गार्ड सुब्रमन्यम की तलाश आरम हुई तो वह भी एक टॉलेट में से बरामत हो गया गार्ड दामोदरन ने बताया कि जो जब्बेदार बालों वाला क्रिश्चन युवक बाई सिकल पर वहां से भागा था शर्थिया खयाल था क्योंकि उसने उसकी अर्दली की युनिफॉर्म वाला सफेद कोट खून से एकदम लाल हुआ देखा था उसके बयान की पुष्टी यह बाद भी करती थी कि वह श्रिपत की फियर्ट कार लेकर वहां से भागने वाले अपने दोस साथियों के साथ नहीं भागा था उसके साथी जरूर उसे मर गया समझ कर वहां से भाग खड़े हुए थे लेकिन हकीकतन वह सिर्फ खैल हुआ था और बाद में अकेला वहां से भाग निकलने में काम्याब हो गया था आधी रात को रेडियो पर एक स्पेशल नियूस बुलिटिन फ्रासारित किया गया जिसमें डाके की नियूस थी और जनता से अपील थी कि अगर कोई कारबाइन की गोली से घायल आदमी किसी डॉक्टर के पास इलाज के लिए लाया जाए तो उसकी सूचना तत्काल पुलि कर दिया गया सारे मदराज शहर में उस एंबुलेंस के लिए पुलिस एलर्ट चारी हो गया फिर गवाहों के बयानात से डाकों का कद काठ हुलिया वगेरा स्थापित किया जाने लगा मालूम हुआ कि एक दुबला पतला गोरा चिट्टा खुबसूरत यूवक था जो की न फिर वासन के ओफिस में से फिंगर प्रिंट उठाने का उन्हें क्लासिफाई करने का और उनका नौन क्रिमिनल्स के फिंगर प्रिंट से मिलान किये जाने का इंतहाई पेचीदा काम आरब हुआ अभी जिंदा है विमल ने फर्ष परपड़े व्यक्ति का मौएना किया तो बोला पानी लाओ पानी का एक जग वहीं मौजूद था विरप्पा ने जग उठा लिया और विमल के कहने पर मरना सन व्यक्ति के मौँपर छींटे मारने लगा यह कुप्पु सौमी है विमल भोला हाँ विरप्पा भोला तुम्हारा ओरिजनल साथी जो आयन मौकी पर पीट दिखा गया था और जिसकी जगे तुम लोगों ने मुझे परती किया था हाँ यह यहाँ कैसे पहुँच गया पता नहीं मैं खुद हैरान हूँ इसकी ऐसी ग मौ से एक करहा निकली यह होश में आ रहा है विरप्पा भोला यही कुछ बताएगा फिर वह कुप्पु सौमी से संबोधित हुआ कुप्पु सौमी क्या हुआ कुप्पु सौमी तो यहाँ कैसे पहुँचा तेरी यह हालत किसने की कुप्पु सौमी की आंके फड़ किया विरप्पा ने उसकी गर्दन को सहारा देकर उसे तनिक उंचा उठाया और उसे पानी पिलाया क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ कुप्पु स्वामी विरप्पा कुप्पु स्वामी के मुझे निकला हां बोलो यह कौन है यह भी अपना साथी है इसका नाम विमल है बाक कि बाकी यहां नहीं है कि काम बना हाँ बना माल हाथ लगा है सुरक्षित है जैशंकर के पास तुम अपनी बात बताओ तुम्हारा यह हल किस ने किया मेरे अपने भतीजे ने क्या मुथ्थो ने मेरे भतीजे ने उसी की वज़े से मैं तुम लोगों में शामिल नहीं हो रहा वहेद चाहता था कि बाद में मैं तुम लोगों को धोका दूँ और और ऐसा इंतजाम करूँ कि सारा माल मुत्थू ले उड़े यानी कि तुमने डर कर हमारा साथ देने से इंकार नहीं किया था डर कर ही इंकाल किया था लेकिन खत्रे से डर कर नहीं अपने भतीजे से डर कर मुथ्थू और उसके उस खतरनाक दोस्त करनेशन से डर कर वो दोनों बहुत खतरनाक छोकरे हैं मैं तुम लोगों को उनकी ताकत बताने और चेतावनी देने आया था उन्होंने मुझे दवोश लिया और जबरन ओपरेशन की बाबत मुझसे सब कुछ को बुलवा लिया तुमने उन्हें सब बता दिया हाँ उन्होंने बहुत मारा मुझे मेरे अपने भतीजे ने याने कि अभुने पता है कि लूट का माल लेकर हम यहां जमा होने वाले हैं हाँ तो फिर वो यहां क्यों नहीं है लूट का माल हम से छीनने के लिए यहां क्यों नहीं है वो क्योंकि वो दो है और तुम पांच विरप्पा खामोश रहा उसने विमल की तरफ देखा पीछे खून खर इसलिए सामने नहीं आये होंगे क्योंकि उन्होंने हमें खाली हाथ बंगले में दाखिल होते देखा होगा। मिवन ने सहमती में स्थिर लाया। मैं मर रहा हूँ। कुप्पु स्वामी शीन्ट स्वर में भोला। लेकिन हो सके तो मेरे भतीजे से और उसके उस हरामी यार से मेरी मौत का बदला लेना। तुम्हे कुछ नहीं होगा कुप्पु स्वामी। विरप्पा भोला। हम अभी तुम्हारे लिए डॉक्टरी मदद का इंतजाम करते हैं। कुप्पु स्वामी कुछ न भोला। उसने आँखे बंद कर ली। उसकी सांस बड़े अजीबो गरीब तरीके से चल रही थी। कभी लगता था जैसे बंद हो गई हो और एका एक उसकी चाती जोर से उशल पड़ती थी। और सांस धौकनी की तरह चलने लगती थी। विरप्पा ने उसका सर तीरी से फर्श पर टिका दिया और उट खड़ा हुआ। वह और विमल बाहर पोर्श में पहुँचे। इसका क्या करें। विरप्पा बोला। मैं क्या बताऊं। विमल बोला। हम इसके लिए डॉक्टर बुलाने का होसला नहीं कर सकते। विरप् तो और भी मुसीबत पैदा कर जाएगा। फिर इसकी लाश हमारे गले पर जाएगी। साला खाम खान टपका यहां। वो तो तुम्हारे भले के लिए यहां आया था। तुम्हें अपने भतीजे के नापाक इरादों की चितावनी देने। वो हराम ज्यादा यहीं कहीं तो हमें उसको तलाश करना चाहिए। अगर वह और उसका साथी यहीं कहीं हैं तो वो बड़े इत्मिनान से हम दोनों को शूट कर देंगे। अगर उन्होंने ऐसा करना होता तो हमारे यहां कदम रखते ही कर दिया होता। रात के सननाटे में वो यहां गोलियां चलाना अफ उसके साथी को पता नहीं चुपने में महारा थाजिल थी या विवाहत थे ही नहीं। दस मिनट बाद वी बंगले में वापस लोटे। कुप्पु स्वामी मरा पड़ा था। स्टेशन वेगन चलाता हुआ जैशंकर उस स्थान पर पहुँचा जहां पिछली रात को उसने एमबेस्टर शुपाई थी। उसने स्टेशन वेगन को एक स्थान पर खड़ा किया और उसमें से पाहा निकला। उसने स्टेशन वेगन का पिछला धक्कन खोला। नोटों की पेटी पर निगाह पड़ते ही उसके नितर चमक उठे। उसने यूँ उस पेटी पर हाथ फेर जैसे कोई मा अपने नवजाज शिशू के शरीर पर हाथ फेरती है। उसने पेटी को अपने और खींचा। पेटी अपने स्थान से हीली भी नहीं। जैशनकर आशंकित हो उठा। उसने यह नहीं सोचा था कि पेटी इतनी भारी होगी। उसने एक दो गहरी सांसे ली और फिर पेटी को मजबूती से दाएं बाएं से थाम लिया। उसने एक जटके से पेटी को अपने और खींचा। पेटी अपने स्थान से थोड़ा सा सरकी। लेकिन तभी एका एक उसके सीने में जोर का दर्द उठा। जैशनकर ने घबरा कर अपने दोनों हाथ पेटी पर से खींच लिये। उसने अपना दिल थाम लिया और वहीं बैट गया। आतंग से उसके नेतर फट पड़े। अपने दिल के उस दर्द को वह अच्छी तरह बह जानता था। उसे दिल का दोरा पड़ रहा था। कितनी ही देर वह योही दिल पकड़े बैठा रहा। लगभग एक घंटा गुजर जाने के बाद उसी थोड़ी रहत महसूस हुई। वह धीरे से उठा। कापते हातों से उसने चेव से स्टेशन वेगन की चाबिया निका लिये। उसने स्टेशन वेगन के सारे द्वार बंद कर दिये और चाबियां चेव में रख ली। फिर वह लड़ की वज़े से उसे फॉरण पूरे आराम की जरूरत थी। वह पेटी को स्टेशन वेगन से गुफा में ले जाने योग्य नहीं रहा था। दो या तीन किस्तों में भी नहीं। गुफा के मुहम से जाड़ियां हटा कर वह भीतर परविश्ट हो गया। उसने अपनी जेब से कामपोस की दो गोलिया निकाल कर खाई। फिर धीरे धीरे बड़ी महनस से उसने अपना बिस्तर बंद खोला। उसने अपने उपर एक चाधर ओड़ी और बिस्तर पर लेट गया। उसने अपने नेतर बंद कर लिये। इस समय उसे बाहर स्टेशन वेगन में पड़ी दॉल में खड़े रहना मुनासिब होगा क्या भूल गए हो कि फियर्ट का मालिक कौन है स्टेडियम का चीफ एड्मिनिस्टेटर विरप्पा की मुझ से निकला हां इस वक्त मुनासिब कदम यही होगा कि हम इस लाश को फियर्ट में डाले और फियर्ट को यहां से लेकर किसी दूर तरा सड़क पर छोड़ाएं ठीक है यही करते हैं विरप्पा ने बाहर आगर कार की डिक्की खोली फिर उन्होंने कुप्पु स्वामी की लाश उठाई और उसे किसी प्रकार डिक्की में ठूस दिया दोनों कार में सवार हुए सुनसान रास्तों पर कार चलाते हुए वे सुर्य नारायन रोड से काफी दूर ले गए फिर एक अंधेरी गली में कार की छोड़ कर वे वापस लोटे रास्ते में उन्हें एक टैक्सी मिल गई वे उस पर सवार हो गए सुर्य नारायन रोड पर वे बंगले से काफी दूर ही उतर गए विरप्पा ने टैक्सी वाले क विरप्पा बोला मैं जैशंकर की बात कर रहा हूँ जो एन मौके पर एम्बुलेंस लेकर वहाँ से भाग गया और हमें मुसीबत में छोड़ गया उसने बहुत अकलमंदी का काम किया था माल के साथ उसका वहाँ से भाग जाना ही ठीक था लेकिन पीछे हम लोग हम लोगों के साथ उसके भी रुखने का कोई फायदा नहीं था अब कम से कम माल हमारे कबजे में है और देख लो हम सुरक्षित बंगले पर भी पहुँच गए है लेकिन अबराहम सदाशिव राव अगर तुम्हारा उस्ताद यो एका-एक एम्बुले लेकर भाग ना खड़ा हुआ होता तो वो दोनों गार्ड को गोलियों का शिकार होने से बच जाते मुझे उनकी मौत का अफसोस है जिसकी मौत जैसे आनी होती है वैसे ही आती है इससे हम तुम कुछ नहीं कर सकते विमल्स चुप रहा मरने वाले तो मर ही गए विरप्पा अगर भावुकता निकाल कर सोचो तो हमें उनकी मौत से फायदा ही है कौन सा फायदा विमल्स सक पकाया अब उन दोनों का हिस्सा भी हमारे में बटेगा अब तुम्हारा हिस्सा साड़ी बारा लाक रुपे से कहीं जादा का होगा जैस शंकर का हिस्सा अब भी बड़ा रह तो कम से कम बीस लाका तो होगा ही दाता विमल्स की मुह से निकला मैं फिर परत्यक्ष्टा वे नफरत भरे स्वर में बोला तुम्हारे जैसा कफन खसोट नहीं विरप्पा बहुत विदूर प्रपोन हसी हसा दोनों बंगले के समीप पहुँचे वे भीतर दाखिल हुए ब पुलिस क्या पैदला दी है और यों भीतर शुपकर बैठती है किसी की ताक में रहना हो तो छुपकर बैठना ही मुनासिव होता है और वहां चुपाया जा सकता है पुलिस को यहां की क्या ख़बर शायद लग गई हो तो क्या करें विरप्पा ने उत्तर ना दिया की एक एक चाबी विमल के अलावा कुप्पो स्वामी मर चुका था सदाश्षिव राव और अबरहम भी गाड की गोलियों की छिकार हो चुके थे तो फिर चाबी लगाकर दर्वाजा खोलने वाला कौन हो सकता था जैशंकर क्या वह माल के साथ वहां लोटाया था क्या उसने अपनी मूली योजना बदल दी थी विरप्पा ने दर्वाजा खुला और उसे भीदर को धक्का दिया भीदर कौन है विरप्पा उच्छ स्वर में बोला मैं उसकी कानों में अबराहम का शीन स्वर पड़ा मैं हूँ अबराहम सबसे पहले विर जीर से बहे खुन का धेर लगा हुआ था और उसका चेहरा राक की तरह सफिद हो चुका था विरप्पा अबराहम फुसफुसा कर बोला भगवान के लिए मुझे बचाओ विरप्पा ततकाल अबराहम पर जुक गया उसने फाड़ कर अबराहम के कमर से उपर के कपड़े उ और उसे फाड़ कर अबराहम के जख्म को मजबूती से पान दिया खुन बहना पंध हो गया फिर विमल और विरप्पा ने अबराहम को उठाया और उसे ले जाकर बेटरूम में पलंग पर डाल दिया अबराहम ने नेत्र बंद कर लिये विमल और विरप्पा वापस जाने की आवाज आने लगी दोनों पैटरूम में पहुंचे विरप्पा अबराहम तरब कर बोला मैं मर रहा हूं तुझे कुछ नहीं होगा अबराहम विरप्पा संतावना पूण तवर में बोला मेरा जिस्म जल रहा है घाव लगे तो बुखार हो ही जाता है विरप्पा जूट बोल रहा था मुझे हस्पताल पहुंचा दो वहां हस्पताल वाले तुझे फॉरण गिरफतार करवा देंगे तू जेल जाना चाता है नहीं तो होस्ता रख अबराहम मूँ से तो कुछ ना बोला लेकिन उसके चेहरे पर होस्तले के भाव ना आए सदाशिव राव का क्या हुआ विरफपा ने पूछा मर गया अबराहम शीन्सवर में बोला तूने खुद देखा हाँ ओह विरफपा एक शण खामोश रहा और फिर बोला मैं तेरे लिए कोई दबा लाता हूँ तुरंत वहे बाहर की और बढ़ा विवल उसके पीछे हो लिया अभी रास्ते में मैंने एक कैमिल शाप देखी थी विरफपा बोला मैंने उस पर ओपन आल नाइट लिखा पड़ा था मैं वहां इसके लिए कोई पेन किलर और सिडरेक्टिव लाता हूँ विमल ने सहमती में सिरि लाया विरफपा वहां से विदा हो गया विमल एक कुर्स हाथ से अपना चश्मा उतारा उसी हाथ की पीत को अपनी आखों पर रगड़ा और चश्मा दुबारा अपनी नाक पर चढ़ा लिया वह सोचने लगा स्टेजी बहुत विकट थी उसकी जेब में एक नया पैसा नहीं था और उसे विश्वास था कि अब तक सारे मदरास शहर में स्टेडियम में डाका डालने वालों की तलाश आरंप हो गई होगी इसलिए उस बंगले से बाहर तो उसका कदम भी रखना खतरनाक सिद हो सकता था अबराहम की हालत बहुत खराब थी गोली अभी भी उसके जिस्म में थी उसी डॉक्टरी मदद की फोरण प्रण थी लेकिन उसी डॉक्टर के पास ले जाना या बंगले में डॉक्टर बुलाना मौत को बुलावा देना था जैशंकर नोटों की पेटी ले कर कहीं कायब हो गया था स्कीम के अनुसार उसे वापस बंगले में आना था लेकिन अभी तक वह वहान नहीं आया था और जाने क्यों विमल का मन पुकार पुकार कर कह रहा था कि वह वापस आने बाला भी नहीं था और जैशंकर के साथ ही उसका सच्चे मोतियों का नेकलिस या उस नेकलिस से हासिल होनी वाली रकम भी कायब हो गई थी अब उसे इसी बात में अपना कल्यान दिखाई दे रहा था कि वह अधिक से अधिक समय उस बंगले में रहे और विरप्पा को अपनी दृष्टी से ओचलना होने थी फिर एकाईक उसकी मन में एक खयाल आया वह अपनी स्थान से उठा और किचन में पहुंचा किचन में रसत के नाम पर कुछ नहीं था विमल ने सारा बंगला चान मार था उसी कहीं कुछ ऐसा दिखाई नहीं दिया जो उनकी बंगले में रिहायश के दौरान उनका पेट भर सकता विमल वापस ट्राइंग रूम में आकर पैट गया वह और अधित चिंतित हो उठा था वह विरप्पा की प्रतिक्षा करने लगा जो जो विरप्पा की आने में देर होती जा रही थी विमल चिंतित होता जा रहा था विरप्पा जैशंकर का विश्वास बातर साथ ही था कहीं वह भी तो खिसक नहीं गया था लेकिन तबी विरप्पा वापस बंगले में आया तो उसकी जान में चान आई विबन ने उसे बताया कि बंगले में खाने के नाम पर एक दाना भी नहीं था यह कैसे हो सकता है विरप्पा हैरानी से बोला कल तक यहां हर चीज मौजूद थी मुझे लगता है जैशंकर ने जान बुझकर सब पुझ साफ कर दिया है ताकि जब हम भोग से तंग आकर यहां से बाहर निकले तो सीधे जाकर पुलिस की तितो उठा उसके मन में जैशंकर के प्रती संदे का बीजारोपन होने लगा जैशंकर ने उसे खुद कहा था कि उसने कुछ दिन सूर्य नरायन रोड वाले बंगले में बाकी लोगों के साथ रहना था और फिर बार में चुप चाप वहां से खिसक जाना था अगर जैशंक चाहता था कि वह कुछ दिन बागी लोगों के साथ बंगले में रहे तो उसने बंगले में रखी सारी रसत क्यों साफ कर दी थी क्या अब भी तुम्हें विश्वास है कि जैशंकर नोटों से भरे थेले लेकर यहां वापस आएगा विमल बोला विरप्पा ने उत्तर नहीं विमल बोला छोड़ो विरप्पा बोला अब इस बात का इतना महत्व नहीं है कि जितना इस बात का कि पेट कैसे भरेगा और दोस्त इस बात की खैर मनाओ कि हम दोनों कम से कम जीते जागते वन पीस खड़े हैं सजा शीव राव की तरह मर नहीं गए हैं और अबराहम की तर सकता विमल धीरे से बोला राजा राव वह क्या मदद कर सकता है हमारी देखो अब हमारा यहां से बाहर निकलना खतरे से खाड़ी नहीं है यहां से निकलकर रसत जुटाने के चक्कर में हम पकड़े जा सकते हैं अगर राजा राव मान जाए तो वह हमारे लिए खाने पीने का सामान लेकर यहां आ सकता है उसे मालूम हो जाएगा कि स्ट्रीडियम का कैश हमने लूटा है ह हो जाए क्या फरक पड़ता है आखिर वह तुम्हारा यार है और फिर उसकी मदद के बदले में हम धेर सारे धनका लालज दे सकते हैं विरप्पा ने अपनी घड़ी देखी और फिर बोला मैं कोशिच करता हूँ बंगले में टेलीफोन मौजूद था राजा राव माउंट रोड के टेलीग्राफ ऑफिस में काम करता था और उन दिनों उसकी नाइट जूटी थी विरप्पा ने डेलेक्टरी में माउंट रोड के टेलीग्राफ ऑफिस का नमबर देखा और फिर वह नमबर डायल कर दिया फोन पर उसी बताया गया कि राजा राव की उसी रोज से जूटी बदली थी और यह कि अब वह दिन में आता था विरप्पा ने टेलीफोन को क्रेडल पर पटक दिया वह रात उन्होंने भूके ही काटी रात की दो बजी तक शिनाक्त के लिए अंधक परियतन करते पुलिस की फिंगर प्रिंट एक्सपर्ट अबराहम की शिनाक्त क खन्या था और उसते पहले वही आदमी इलाभाज सेंटर जेल से फरार हो चुका था तब वह एक सिख युवक था और उसका वास्तविक नाम सरदार सुरेंदर सिंग सोहल था विरप्पा के बारे में पुलिस को कोई अतिरिक्त जानकारी हासिल नहीं हो सकी धीरे धीरे पु अबुलेंस की ड्राइविंग सीट पर पैठा रहा था और जो अबुलेंस में नोटों सी भरा स्ट्रेचर रखा जाते ही अपने सातियों की प्रवाह के बिना अबुलेंस वहां से भगा ले गया था किसी ने उस पांचवे आदमी की सूरत नहीं देखी थी पुलिस सुप्र सुप्रिटेंडेंट राजा गोपाल की मता अनुसार वहे पांचवा आदमी ही रिंग लीडर था जो एन मौके पर अपने सातियों को दगा देकर और माल लेकर वहां से चंपत हो गया था नगर से बाहर जाने वाली सारी सड़कों पर और रेलवे स्टेशन पर पुलिस का देखी दिल की धरकन देखी और फिर बोला गया अब विमल भोला अब हमें इसकी लाज को ठिकाने लगाना पड़ेगा कैसे कहां बीच से अच्छी जगे कौन सी हो सकती है गैरेज में एक फावडा पड़ा था उन्होंने फावडा उठा लिया और चुप चाप बीच पर आ बंगले में वापस आकर अबराहम की लाश को एक चादर में लपीटा विरप्पा ने उसे अपने कंदे पर लादा और बीच पर ले आया उसने लाश को कबर में लिटा दिया निवन ने तेजी से उस पर मिट्री डालनी आरब कर दी थोड़ी देर पे पहले अबराहम की ला पाके का बड़ा विस्तर विवरण था जो की विमल और विरप्पा ने भी सुना रेडियो पर विमल विरप्पा और अबराहम के हुलिये पढ़कर सुनाए गए और जनता से प्रातना की गई कि अगर किसी को वे तीनों या उनमें से कोई कहीं दिखाई थे तो उसकी सूचन फोरण पुलिस को दी जाए साथ ही डाकों को पकरने वाले को दस हजार रुपे के इनाम की भी खोशना की गई विमल और विरप्पा को पसीने आ गए रेडियो पर उनके हुलिये इतनी बारेकी से बयान किये गए थे कि उन्हें बच्चा भी आसाने से पहचान सकता था फिर पुलिस के पास हॉस्पिटल रोड के समीक की एक विरान गली में लावारी सखड़ी एक एम्बूलेंस की खबर आई वह एम्बूलेंस गाड दामोदरन को दिखाई गई दामोदरन ने फोरण इस बात की तस्दीग की कि पिछली रात वही एम्बूलेंस स्टेडियम मे पहुची थी एम्बूलेंस की प्रिष्ट भाग से गाव तक्ये की गिलाव जैसे दो तीन थेले परामाद हुए उनमें से एक में स्टोक का एक नोट भी अटका हुआ था एम्बूलेंस की स्टेरिंग वील गियर बगैरा पर से उंगलियों की निशान उठाए गए फिर गल किसी ने नीला बताया तो किसी ने फिरोजी नंबर भी दो तीन बताये गए सारे बयानों का निचोड पुलिस ने यह निकाला कि स्टेशन वेगन संभवता नीली रंकी थी और उसका सबसे अधिक संभावित नंबर एम जे एल डबल फोर्ट डबल सेवन था दस बचे पर दस हजार रुपे का इनाम अनाउंस हो चुका था संभावना इस बात की थी कि राजा राव बंगले में उनके लिए रसत लेकर आने के स्थान पर पुलिस को पता आता कि वे लोग सूर्य नरायन रोड के उस बंगले में छुपे हुए थे लेकिन वह खत्रा उठाने के स से बोल रहा था और क्या चाहता था राजा राव ने बड़े ही शांस्वर में उत्तर दिया कि वह लगबग बारा बजे तक उसकी इच्छी त्वस्त में लेकर बंगले पर पहुँच जाएगा विरप्पा ने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया और अपने चेहरे पर चुष बंगले का फाटक लांग कर भीतर परविष्ट होता हुआ राजा राव दिखाई दिया वह अपने दोनों हाथों में दो भारी धहले लटकाए हुए था यह देखकर उनकी जान में जाना गई कि राजा राव अकेला था साथ में पुलिस नहीं थी विरप्पा ने बंगले क उसे किचन में ले गया राजा राव बिना कुछ बोले खाना बनाने में जुट गया मुश्किल से 25 मिनट में उतनी चावल और सामबर तयार कर दिया विमल और विरप्पा पागलो की तरह खाने पर जप्टे जितनी समय में उन्होंने खाना खाया उतनी समय में राजा राव ने कॉफी तयार कर ली सब कॉफी पीने लगे राजा राव ने अपनी कॉफी का एक घूट पिया और फिर धेरे से बोला माल कहा है राजा राव का सवाल इतना सीधा और अर्थ पूण्ट था कि विरप्पा ने यही उचित समझा कि वेह उसी सारी कहानी सुना दे ओह सारी कहा लेकिन दौलत मेरी हातों से इतनी आसानी से नहीं निकल सकती विरप्पा आवेश फुन्ट स्वर में बोला वह तो निकल ही चुकी है राजा राव बोला जैशंकर तो यहां हर्गिस वापस द्लॉट कर नहीं आएगा मत आए लेकिन मुझे मालूम है वह कहां चुपा बैठा ह हाला कि विरप्पा सच बोल रहा था लेकिन विमल ने यहीं समझा कि वहे राजा राव को लालच भी फसाईर रखने के लिए ऐसा कर रहा था जरा पुलिस की सरगर्मी खत्म हो जाए फिर मैं तुम दोनों को वहां ले जाऊंगा जहां जैशंकर सतर लाक रुपे पर साप की तरह कुणली मारे बैठा हुआ है उसके बाद दौलत हमारे हाथ में होगी हमें यहां सिर्फ आट-दस दिन इंतजार करना होगा उसके बाद हम यहां से निकाल लेंगे अगर तब तक चैशंकर भी अपने गुप स्थान से निकल गया वह नहीं निकलेगा हम केवल अपनी जान बचाने के लिए यहां छुपे हैं लेकिन उसे जान और मार्ग दोनों की फिक्र होगी दौलत का लालच उसे अधिक से अधिक देर तक में वहां ले जाऊंगा विरप्पा आश्वाशन पूर्ण स्वर में बोला राजा राओ चुप चाप कॉफी पीने लगा अब वह पहले जितना निराज नहीं दिखाई दे रहा था यहां से एक शौटकट है जो सीधा हमें महाबलीपुरम मदरासवारी सरक से मिला देगा त्याग राजन बोला लक्ष्मी ने एक उपेक्षा पूर्ण निगा अपने पती पर डाली लेकिन मुसीक कुछ न बोली उनकी पुरानी फोर्ड गाड़ी हिचकोले खाती हुई उस गंदी रेतिली स्रलक पर आगे पढ़ती जा रही थी जो त्याग राजन की नजर में एक पहुत अच्छा शॉटकर था त्याग राजन सुभा अपनी पत्नी लक्ष्मी को अपनी पुरानी फोर्ड पर पिकनिक के लिए कांची पुरम लेकर गया था कंची पुरम पहुँचते पहुँचते गाड़ी दो बार बिगड़ चुकी थी जिसकी वज़े से सुभा से ही लक्ष्मी का मोड खराब था उसके बाद त्याग राजन ने कंची पुरम के भव्य मंदिरों के प्रिष्ट भूमी में अपनी फिल्म अभिनेत्री जैसी सुन्दर पत्नी की कुछ तस्वीरे खेंची थी लेकिन फिल्म निकालते समय गलती से उससे कैमरा खुल गया था और उसे लगबग 800 रुपे वेतन मिलता था लेकिन जैसी पत्नी उसे मिली थी उसके निगा में 8000 रुपे वेतन पाने वाला आदमी भी करीब था लक्ष्मी को सैर सपाटे का और केमती परिधान और जेवर पहनने का पेहर शौक था हमेशा भे अपने पती से कोई न कोई फर्म नहीं की थी कि उसकी फर्माईश पूरी करने के लिए त्याग राजन पैसा कहां सी लाता था त्याग राजन अपनी हेमा मालनी जैसी खुबसूरत बीवी पर इतना लट्टू था कि वह जख मार कर उसकी हर इच्छा पूरी करता था कार जटके खाती हुई आगे पढ़ती रही लक्ष्मी अपनी गोद में रखे ट्रांजिस्टर रेडियो को ट्यून करने की कोशिश कर रही थी लेकिन धक्कों की वज़े से काम्याब नहीं हो रही थी हे भगवान वह अताश पून स्वर में बोली क्या गाड़ी है मेरे तो अंजर पंजर धीले कर दिये तुमने इससे तो अच्छा हम बस पर आजाते त्याग राजन बड़ी मुश्किल से अपना गुस्ता दबा भाया सारा दिन लक्ष्मी किसी न किसी बात पर उसे ताने देती रही थी और अब उस शौटकट के चकर में पढ़कर वे खुद बहुत बश्ता रहा था अंधेरा हो रहा और रास्ता उसकी अपेक्षा से ज़्यादा खराब निकला था ऐसे में अगर गाड़ी बिगड़ जाती तो गाड़ी बिगड़ने का विचार उसके दिमाग में आने की देर थी कि उसका अगली और का दाया पईया पैट गया गाड़ी पुरी तरहन डग मगाई लक्ष्मी जटका खा कर अपने पती की गोर में आगिरी त्याग राजन ने स्टेरिंग को संभालते हुए ब्रेक का पैडल दबाया गाड़ी एक बीड़ों के जुन के पास रुख गई अब क्या हुआ लक्ष्मी संभलती हुई क्रोजी स्वेर में बोली त्याग राजन बिना उत्तर दिये कार से बाहा निकलाया शेगरी उसे मालूम हो गया कि कार का एक बैट गया था उसको पसीना आ गया स्टैपनी में पहले ही पंचर था क्या हुआ है लक्ष्मी फिर बोली एक बैट गया है त्याग राजन मरीस्वर में बोला वेरी गुट लक्ष्मी कार से उतर आई इधर आने क्ले? त्याग राजन बोला. जैसे और लोग भी तुम्हारे जैसे मोर्ख हैं. फिर तो बस कही सारा है और बस कहां मिलेगी? Main Road पर. Main Road कहां है? तो यह थी अब तक की कहानी, आगे की कहानी जानने के लिए बनी रहें मेरे साथ, और हाँ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें, धन्यवाद